नमस्कार दोस्तू, मेरे बिलियंड है जीओकसे नम्मे आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू, आज हम पढ़ेंगे टेंस तो टेंस पढ़ने से पहले हम उसके कॉंसेप्ट के बारे में जा लेते हैं टेंस एम टाइम अलग-अलग कॉंसेप्ट है टेंस एम टाइम समान नहीं है एसे बहुत से बाकिय हो सकते हैं जो फ्यूचर टाइम में कार्य के संपन होने को परदसीत करते हैं लेकिन इंग्लिस ग्रामर के नेम अनुसार उन पर परज़ेंट टेंस के नेम लागव होते हैं उनका अनुवाद प्रजेंट टेंज के नियमानुसार किया जाएगा जैसे से इस कमिंग टुमारो सिता इस गुएंग टु दिलिट टुमारो मिश्टर सर्मा रिटायर्ज इन दा मंद ओब दिसंबर यह वाग के फ्यूचर टाइम या एक्षन को बताते हैं लेकिन उनका अनुवाद प्रजेंट टेंज के नियमानुसार किया जाता है अथा टेंज एउट टाइम दो अलग-अलग कॉंसेप्ट है अब आपको टेंज एउट टाइम का कॉंसेप्ट बली बाती समझ में आ गया होगा तो दोस्तों अब आगे बात करते हैं टेंज के काइंट्स के बारे में तो दोस्तों टेंज है वो तीन परकार के होते हैं पहला परजेंट टेंज यानि कि वर्तमान कार दूसरा पास टेंज यानि कि भूत कार और तीसरा आता है वो future tense यानि कि बविश्य का दोस्तों अब बात करते हैं tense के उपवागू के बारे में यानि कि परतेक tense को कार्य क्यादार पर चार चार बागू में बाटा गया है तो दोस्तों पहला जो उपवाग है वो होता है indefinite दूसरा होता है continuous तीसरा perfect और चौता perfect continuous दोस्तों अगर आपको अभी यह समझ में नहीं आ रहा होगा तो देरे देरे जैसे जैसे हम आगे पढ़ेंगे तो आपको यह देरे देरे समझ में आता जाएगा अभी तो शिरफ जो स्टेंस कारिया में संपन होने की स्टती स्टेट ओपन एक्शन के अनुसार परजेंट टेंस को चार बागों में विवाजित किया गया है पहला present indefinite दूसरा present continuous तीसरा present perfect और चौता present perfect continuous दोस्तों मैं इससे समझेद आपको चार सेंटेंस बता रहा हूँ परजेंट इंडेफ टेंस का जिसकी इंगलीस होगी he is playing third sentence है present perfect tense का वह खेल चुका है यानि कि he had played fourth sentence है जो present perfect continuous का है और वह sentence है वह तीन गंटे से खेल रहा है जिसकी इंगलीस होगी he has been playing for three hours दोस्तों आपने देखा होगा कि परतेक सेंटेंस में कुछ परिवर्तन किया हुआ है वह परिवर्तन किस परकार किया जाएगा तथा कौन से समय को इंगित करा है उसके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों अब हम बात करने जा रहे हैं present indefinite tense के affirmative sentence के बारे में आपको पता ही होगा कि परतेक टेंस में के चार वाकिये होते हैं affirmative, negative, interrogative और interrogative, negative दोस्तों हम पहले बात करने जा रहे हैं affirmative sentence यानि सकारात्म वाकिये के बारे में और दोस्तों कोई भी वाकिये पढ़ेंगे तो हम सबसे पहले यह देखेंगे कि उसको हिंदी में कैसे पैसाना जाएगा तो दोस्तों कोई भी वाकिये के अंद में ता है, Till है, अल्याली यसे सब्द आते हैं तो आपको जान लेना चाहिए कि ये sentence है, वह present indefinite tense का है एक बार मैं वापिस बता रहा हूं पैचान हिंदी वाग क्योंकि अंत में ता है ती है ते है अत्वा ता हूं इत्यादी सब दाते हैं तो वह sentence present indefinite sentence के गहलते हैं दोस्तों कोई भी sentence को बनाने के लिए हमें structure की आपसकता होती है अगर हमें निश्चित structure के बारे में मालूम नहीं होता तो हम किसी भी sentence को सभी तरीके से नहीं बना सकते हैं दोस्तों इसके बारे में हम बात करेंगे आगे कि A, C, A, E, S कब लगाना है इसी वीडियो में और उसके बाद last में object दोस्तों जो हम बात करें हैं वो A, C, A, E, S लगाने की वो पहले हमें बता रहा हूँ आपको A, C, A, E, S कब लगाना है दोस्तों अगर कोई simple presentance में subject singular number third person है तो वर्व के साथ में A, C, A, E, S जोडा जाता है यानि की subject singular है तो हम क्या करेंगे वर्व के last में A, C, A, E, S जोड देंगे दोस्तों A, C, A, E, S जोडने का सबसे साधान नियम वो है कि अगर किसी भी वर्व के अंत में double S, O, Z, X, C, H, S, H है तो इस परकार के वर्व के साथ में हम E, S जोड़ेंगे जैसे दोस्तों दियावा है गो उदारन के लिए गो गो तो last में दोस्तों आयावा है यहाँ पे O तो हम यहाँ पे इसका singular बनाने के लिए यानि जो यह गो दी हुई है यह पलूरल है अब हम इसको singular बनाएंगे तो singular बनाने के लिए हमें गो में E, S जोड़ेंगे तो यह singular बन जाएगे सेकेंड है सर्च, S, E, A, R, C, H तो सर्च में हम जोड़ेंगे E, S क्यूंकि last में आयावा है CH, CH आने पर हम इसका singular बनाने के लिए हमें E, S जोड़ेंगे नेक्स्ट है किस इसमें डबल अस आयावा है ुसका singular बनाने के लिए हम E, S जोड़ेंगे किस से जो जाएगा नेक्स्ट है F. T. C. H. इसमें भी C. H. आईआ हो है और इसका हम singular बनने के लिए ES जोड़ेंगे यानि F.ेच जोड़ेंगे Last है वो Q. Q में Z आया होँ है तो Z में Z आया होँ तो यहाँ पर हम इसका singular बनने के लिए Q.J. कर देंगे Q. U. I. J. E.S. और बाकी सभी वर्ब में S लगता है और कुछ वर्ब ऐसे होते हैं जिनके अंत में Y आता है और Y से पहले Consonant आता है Consonant जानते ही होंगे वोवल होते हैं इंगलीज में 5 A, E, I, O, U उसके अलावा जो बाकी बचे में लेटर होते हैं वो Consonant लिकलते हैं दोस्तों अगर किसी भी वर्ब के अंत में Y है और Y से पहले अगर Consonant है तो सबजेक्ट सिंगूलर नमबर थर्ड परसन के साथ हम सिंपल परजेंटेंस में Y को I, E, S में बदलते हैं जैसे फ्लाई F, L, Y तो हम इसका सिंगूलर बनने के लिए F, L, I, E, E, S यानि के Y को उठाकर हमने I, E, S जोड़ा है Second है Cry C, R, Y तो हमने Cry को सिंगूलर बनने के लिए C, R, I, E, S बनाया है Third है Try T, R, Y Try को हमने सिंगूलर बनने के लिए हमने किया T, R, I, E, S यानि Y को उठाकर हमने IES में परिवर्थित कर दिया फोर्त है verify तो दोस्तो verify को हम singular बनाने के लिए verify की जगे y की जगे हम क्या करेंगे IES जोड़ दिंग तो हो जाएगा verifies अब हम देखते है पहला sentence पहला sentence आपके सामने दियावा है मैं खेलता हूँ दोस्तों पहले हिंदी वाके में हम यह जान लेते हैं कि इसमें subject कौन है अवारब कौन है और object कौन है दोस्तों इस वाके में मैं यानि यह करता है करता किसे करते हैं यह भी जान लेते हैं करता किसे करते हैं जिसके बारे में या तो हम बात करते हैं और या जो वाक्य में काम कर रहा होता है, उसको करता करते हैं, या तो हम जिसके बारे में बात करते हैं, या जो वाक्य में काम कर रहा है, उसको सब्जेक्ट बोलते हैं, करता बोलते हैं, वर्ब किरिया को बोलते हैं, जो भी एक्सन हो रहा है वाक्य में, उसको हम वर्ब बोल और object बोलते हैं जो subject और वर्व मिल कर subject और वर्व निकर जो भी कार्य करते हैं वो object क्लाता है दोस्तुं तो इसमें आपको पता लग गया होगा कि यहां पर कार्य करने वाला कौalet है मैं Second, हम बात करने वाले हैं वर्ब के बार हैं, तो वर्ब इसमें किया honour है, इसमें खेलने का तो इसमें दियावा है खेलआ वर्ब. और लास्ट में ता हुँ पेचान दी हुई है, जसे हम बता लगा सकते हैं कि यह वाकिывает Simple Presentże Existory learned. मैं i yeah yeah seventeen trip i mean English में बोलते है इसके बाद आई को एक बाद यह भी जाह ओरहए ना i को पजेन्टेंट्रेंस में प्ली रल माना जक्या है यह जाहाँ रीणटेंस में प्लीरल माणा जाथा है उसके बाद I के बाद यानि subject complete कर दिया complete subject complete करने के बाद हम यूज करेंगे अब verb का, तो verb है इसमें खेलना खेलना को इंग्लिस में बोलते है play तो इसका जो इंग्लिस translate होगा वो होगा I play दोस्तों आपके सामने अब दियावा है next sentence वह लिखता है तो वह लिखता है इसमें subject कौन है वह क्या action हो रहा है लिखने का, तो वर्व होगे लिखना और ता है दियावा है वो पैचान दियावा है आपके सामने तो दोस्तों वह को इंग्लिस में बोलते हैं E और C A का हम यूज करते हैं पुरुष के लिए और C का हम यूज करते हैं इस तरी के लिए तो दोस्तों वाक्य को देखते हैं आपको पता चल गया होगा यानि लाश में ता है दियावा इसका मतलब आपको यह पता लगया होगा कि यह वाक्य पुरुष को इंगित कर रहा है यानि यह वाक्य वाक्य है वो पुरुष को इंगित कर रहा है तो इसका हम ट्रांसलेट करते से मिए जान में रखेंगे कि वह की जगे हम लिए यूज करेंगे तो वह को इंग्लीव में बोलता है hem और लिखना को इंगलिज में बोलते हैं right अब दोस्तों देखो right के साथ में हमें as या es जोड़ना है क्योंकि यहां पर जो वह दिया हुआ है वो singular है अगर subject singular है तो हमें वर्व के साथ में as या es जोड़ना है तो हम यहां पर जोड़ेंगे as w-r-i-t-e-s तो इसका सई translate होगा he writes third sentence दियावा है हम TV देखते हैं इसमें subject दियावा है हम यानि कारे हम कर रहा है उसके बाद वर्व दी हुई है देखना और object दियावा है TV तो दोस्तों अब हम इसका translate करेंगे तो एक बात जान में रखेंगे कि सबसे पहले लिखेंगे subject यानि we उसके बाद वर्व लिखना है watch इसमें a-c-a-s क्यों नहीं लगया है क्योंकि यह plural है हम plural है सिरफ I को यानि में को प्रजेंटे से plural मन जाता है यह बात आपको जान में रखना है तो हम का हो गया we देखना का हो गया watch और टीवी को इंगलिज में टीवी बोलते है तो we watch टीवी फोर्थ सेंटेंस है मेरे पिताजी ओपीस जाते है तो यहाँ पे जाने का काम कौन कर रहे है मेरे पिताजी तो यह subject हो गया उसके बाद क्या action कर रहे है जाने का काम कर रहे है और object हो गया है यहाँ पिताजी बोलते है तो सबसे पहले जो subject दियावाँ उसको लिखे गे तो मेरे को बोलते हैं my और पिताजी को बोलते है은 father तो मेरे पिताजी को इंगलिस में गईinement my father उसके बाद verb है जाना तो जानास को गोð बोलते हैं क्योंकि यहां सब्जिक्ट है जो सिंगुलर है सिंगुलर होने के वज़ेसे अम यहां पर गों में इस बsight गों जिस भी वर्व के लास में ओ, जैड, मैंने बताया था यह आएंगे तो हम क्या करेंगे एस जोड़ेंगे तो my father goes उसके बाद किसी भी इस्तान के लिए हम जाने के लिए हम to का इस्तेमाल करते हैं और इस्तान है आपके सामने ओपिस यानि हम यहाँ पे object दिया गाँ ओपिस दोस्तों आपने देखा होगा first or second sentence में हमने object नहीं लगया क्योंकि हिंदी वाके में object दिया हुआ ही नहीं था next sentence है वे गाना गाते हैं तो यहाँ पे subject दे है यानि वे काम कोन करें वे करें हैं क्या काम करें हैं गाने का काम करें हैं और क्या काम करें हैं वो गाना यानि यह दोनों मिलकर गाना गाना कहा रहें तो अब इसका ट्रांसलेट करेंगे तो इसे व में बूते हैं। अगर बीट सब्जेग सेए, जूद में बूते हैं, करो इससे व संदेथा, उसके बार object है अपने पास गाना तो गाना को इंगलिस में बोलते हैं तो इसका translate होगा they sing song दोस्तों यह वाक्य देखे आपको समझ में आ गया होगा कि किस परकार हम translate करते हैं और अब आपको मैं exercise के लिए 5 वाक्य दे रहा हूँ वह वाक्य आप बेट के अपने copy में या comment box में आप लिके हमें बता सकते हैं कि किस परकार आपने इस वाक्य को बनाया दोस्तों अब हम negative, interrogative और interrogative negative sentences की हम अगले वीडियो में बात करेंगे क्योंकि यह वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए part 2 का आप wait करना और जल्द ही है part 2 आपके लिए आजाएगा तब तक के लिए जै हिंद बंदे मात्रों